ब्रिष्चिक राशी बालो नमस्कार मित्रों जैन महतादी स्वागत्याब शभी का हमारे यूट्यूब चैनल में ब्रिष्चिक राशी बालो दोस्तों क्यासी हैं आप शभी आशा करती हैं मातारानी की आशिरवाद से आप शभी बहुत अच्छे होंगी और विरिश्चिक राशी बालो धन की देवी मातारानी लक्ष्मी जीजी आप के लिए दोनों हाथ जोड़ कर प्रार्तना करती हैं कि है मातारानी आप शभी को अपने चर्णों में ही रखना आप शभी को बराबर खुश्या देना किसी को नरास मत रखना आप किसी को भी उदास मत रखना खाश कर उन लोगों को माता रानी जिनका सहारा केवल आप ही हो बरिश्चिक राशी वालो अब आपको परिसान होने की जरुवत नहीं है क्योंकि दोस्तों आज दोपहर तीन उनसट बजे के बाद एक जटके में आपकी जिन्दकी बनल जाएगी जी हरोस्तों प्रकार्ट से यू कहें तो पूरे नौ लाक अन्ठावन हजार रुपया आपकी हाथ लगने वाला है जी हरोस्तों मजाक समझने की गलती मत करना वरना जिन्दगी भर पस्ताओगी जी हरोस्तों बाद में पस्ताने से कुछ नहीं होगा जैसा हम आपको कहते हैं आप वैसा करिये क्योंकि दोस्तों भगबान सूरी देव जी के आशिरवाद से आज दो पहर तीन उनसट बचे के बाद बहुत बड़ी खुश खबरी आपको मिलने वाली है जी हरोस्तों एक प्रकार्ट से यू कहे तो अब आप के पास गाड़ी भी होगी बंगला भी होगा और पैसा भी होगा जी हरोस्तों धीरे धीरे अब आप के पास सब कुछ होगा क्योंकि दोस्तों चारों दिसाओं से अब आपको लाभ ही लाभ होने वाला है जी हरोस्तों, जानकारी के लिए हम आप शभी को बता दे, ये खुसकबरी आपकी जिल्गी में हड़कंप मजा देगी जी हरोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगी आज दो पहर तीन उनसट बजे के बाद कौन कौन से लाब मिलेंगे, कौन कौन से खुसकबरियां मिलेंगी, क्या क्या बदलाव होंगे, प्रेम से जुड़ी कौन से खुसकबरी मिलेंगी, धन के मामले में कौन से खुसकबरी मिलेंगी, और आज आपको कौन से विशेस बातो को ध्यान में रखकर कारी करना है जिससे आपको केवल और केवल लाभ की प्राप्ती हो किस दिसा में कारी करने से किन शित्रों में कारी करने शापको लाभ हो इसकी टोटल जानकारी हमने आज की वीडियो में प्रदान की है बस थोड़ा सा समय देनी है और वीडियो को शुरू इसे साथ लेकर जाईएगा जी हां और इससे आपको लाव होगा बेनेफिट होगा जी हां दोस्तों शुरबात से लेकर अंत तक हमारे साथ बने रहीएगा लेकिन उससे पहले मातारानी के जो भी सज्जे भक्त वीडियो को लाई करने के साथ साथ नीजे कमेंट सेक्षन में तीन बार जै मातादी जै मातादी लिखेगा उन्हें मातारानी के साथ साथ गुरुजी का भी आशिरबाद प्राप्त होगा तो आप जरूर लिखिएगा और हाँ अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा आईए दोस्तों जानती हैं आज दोपहर तीन उन्सट बजे के बाद आपके जिन्दगी में क्या क्या परिवर्तन लेकर आ रहा है वरिश्चिक राशी बालो धन की देवी मातारानी लक्षमी जी के आशिरबाद सी आज दोपहर तीन उन्सट बजे के बाद एक प्रकार से यू समझ लेजिए कि आपके जीवन में प उलावा आ सकता है जी हां रोस्तों और किसी ऐसे आदमी से आज आप मिल सकते हैं जिससे कि रोस्तों आपकी जिन्दगी में चार चांद लगने वाली है जी हां संभावना यहा है कि आज आपको खूब पैसा मिलने वाला है जी हां रोस्तों लेकिन ध्यान दिजियेगा कभी कभी आपके जीवन में समस्या आती है, परिशानियां आती है और आप उस समय एकदम से डिमोडिवेड हो जाती है, तूटकर बिखर जाती है, एक बात हमेशा याद रखना, जब आप दुख तकलिफ से गुजर रहे होती हैं, जब आप परिशानियों से घिरे हुए होती हैं, तो उस समय आप किसी को मत बताईए कि आप परिशानी में है आपके साथ कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है जब आप अपनी समस्या लोगों को बताती है तो लोग आपको इस्तिमाल करने लगती है जी हाँ अगर आप परिशानी में हैं तो समाधान भी आप ही को ढूना होगा जी हाँ, आपके अलावा दुसरा कोई भी आपको समस्या का समाधान नहीं देगा इसलिए दोस्तों, अगर आपके जीवन में समस्या आती है तो आप किसी को मत बताईए कि आपके जीवन में क्या चल रहा है एक बात हमेशा याद रखना समस्याइं की कोई साइज नहीं होती है वो तो सिर्फ हमारी हल करने की समताओं की आधार पर छोटी और बढ़ी होती है समस्याएं हम सभी के जिवन में चलती रहेगी उनसे हमें कैसे फेस करना है ये हम पर डिपेंड करता है जी हां, बात समझ आ रही हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट बॉक्स में कहिएगा गुरू जी आप सही बोल रही है चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में हमारे साथ बिल्कुल अंत तक बने रहीएगा आपको बहुत सारी खुसकबरियां देने वाले हैं शितारे कहते हैं आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है और आपके चारों और का वातावरन खुसनुमा रहेगा जी हादोस्तों आपको आज एक के बाद एक खुसकबरी सुनने को मिलती रहेगी जिससे आपका मन काफी प्रसन रहेगा जी हां दोस्तों शरकारी नोकरी की तैयारी कर रहें लोगों को कोई सफलता मिलेगी और आप किसी बड़े निवेश को भी कर सकते हैं और सेयर मार्केट और सटे बाची में धन का निवेश करने वारे लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा तिल खोल कर आज आप निवेश कर सकते हैं आने वाले समय में आपको बहुत अच्छा रिटर्न मिलेगा जी हां दोस्तों आप अपने भविस्य के लिए भी कोई धन संचय करने में काम्याब रहेंगे लेकिन आपकी कोई पुरानी गलती परिवार के सदस्चों के सामने आ सकती है जी हां दोस्तों लेकिन आपको डरने की जरूवत नहीं है अगर गलतीया हो भी जाती है तो आप तो माफि मांग लिजी इसमें कोई भी दिक्कत कोई परिशानिन नहीं है क्योंकि दोस्तों गलतीया उन्हीं से होती है जो महलत से काम करती है निकमों की जिंदगी तो एक दूसरे की तारिफ करने में ही निगल जाती है। जी हरोस्तों परिवार में किसी सदस से किसी मतभेद होने के कारण शुप रहेंगी और उन्हें कुछ नहीं कह पाएंगी। यही काम एक साथ आपके हाथ लगने से आपकी व्यागरता बढ़ सकती है। जी हरोस्तों आप अपनी सान सौकत की कुछ वस्तों की खरितारी करेंगी। जी हरोस्तों आप जीवन साथी को कहीं गुमाने फिराने लेकर जा सकते हैं जो आपके लिए लावदायक रहेगी। आप परिवार की जरुवतों पर पूरा ध्यान देंगे लेकिन यदि किसी को धन उधार दिया हुआ है तो वो आज आपको वापस मिल सकता है। जिससे आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी। जी हरोस्तों आज का दिन व्यवशाय कर रहें लोगों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। आपकी कुछ रुकी हुए डिल आज फाइनल होने से आपका मन परसन रहेगा। और जिवन साथी से आपको अपने मन में किसी बात को लेकर कहने का मौका मिलेगा। जी हरोस्तों। दोस्तों परिवार के किसी मांगली कारिकरम में आयूजन हो सकते हैं जिसमें परिवार के सभी सरस्य व्यस्त नजर आएंगे छोड़े बच्चे मौज मस्ती करके खुश रहेंगे आप अपने मित्रों के शाद किसी धार्मिक यात्रा फर जाने की प्लानिंग कर सकते हैं जिसम आप अपने सावानों की अधिक से अधिक देख भाल करें और उनका खास ख्याल रखें क्योंकि सितारे हमें इस बात को लेकर संक्येत दे रहे हैं कि आज आपके साथ छल हो सकता है चोरी हो सकता है इसलिए दोस्तों अपने समानों की अधिक से अधिक देख भाल करें आपके आज का दिन आपके लिए थोड़ा बहुत उल्छनों से भरा रहने वाला है लेकिन सबी उल्छने समय के साथ अपने आप ठीक होती जाएगी जी हाँ दोस्तों आज का दिन आप के लिए किसी नए काम की शुरुबात करने के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है यदि आप नए कामों की शुरुबात करना चाहती हैं तो आज आप कर सकती हैं जी हाँ, यदि माता पिदासी किसी बात को लेकर अन्बन चल रही थी, तो वहाँ आज दूर होगी, लेकिन आपको लोगों की बातों को सुनना वा समझना होगा, जी हाँ दोस्तों, बिना सोचे समझे, एक दूसरे की बातों को आप जवाब ना दे, नहीं तो दिक्कत होगा, जी हाँ, और प्रेम जीवन जी रहे लोग अपने साथी की बातों में आकर किसी बड़े निवेश को कर सकती हैं, जो बाद में आपको समस्या देगा, विध्यार्थियों को सिक्षा में यदि कुछ समस्या का सामना करना पड़ रहा था, तो उनके सिलियार उनकी मदद से प्यासरत लोगों को आज खुसकबरी सुनने को मिल सकती हैं, जी हाँ, रोस्तों, क्योंकि आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है, आपको हर तरब से लाभ ही लाभ होने की पूरी संभावना है, लेकिन आपको सोच समस्कर ही कारिकरना होगा, जी हाँ, दोस्तों, उम बंगन मही हो